नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने online institute target with Alok में। मैं Ravi Tiwari current affairs के एक नए एपिसोड के साथ आपके समक्ष उपस्थित हूं। इससे पहले हम लोग current affairs की काफी बात कर चुके हैं, आज उसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ते हैं। आप जानते हैं कि आपके प्रदेश में और देश में महत्वपूर्ण परीक्षाएं आने वाले समय में आयोजित होनी है। उन सभी परीक्षाओं के लिए current affairs की श्रृंखला का आयोजन संस्थान द्वारा किया जा रहा है। TARGET with Alok online institute हमेशा प्रतिबद्ध है आपको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए, सर्व करने के लिए। तो current affairs की श्रृंखला में आज हम लोग बात करने वाले हैं जो भी आपके ऐप और पोर्टल हैं, उन ऐप और पोर्टल्स पर, क्रांतियों पर और कोविड के समय में जो भी विकास हुआ है, जो ऑपरेशंस चलाए गए हैं अलग अलग राज्यों द्वारा, जो अलग अलग राज्यों द्वारा व्यवस्थाएं चलाई गई हैं, जो ऐप्स बनाए गए हैं, जो पोर्टल बनाए गए हैं, उन सब के बारे में आज पूरी बात करेंगे। और मैं पूरी उम्मीद से कह सकता हूं कि इस समय जो समय चल रहा है उस हिसाब से इस एपिसोड से एक या दो प्रश्न आप लोगों को निश्चित रूप से मिलेंगे। तो एक छोटा एपिसोड लेकिन सारगर्भित एपिसोड, सटीक नोट्स के माध्यम से आपको इसका पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा। एक छोटे से समय में हम लोग इसको तैयार करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं एक जानकारी बस आपको यहाँ पे देना चाहता हूं। ध्यान रखिएगा कि जो है संस्थान में आप जानते हैं कि बहुत गुणवत्तापूर्ण बैच चल रहे हैं। यह यूपीएसआई का बैच है जिसको हम लोगों ने रैंकर्स बैच नाम दिया है और ये पहली बार किसी बैच का नाम रैंकर्स दिया गया। हम लोग इसमें बहुत मेहनत से और बिल्कुल अलग ढंग से आप लोगों को पढ़ाने चल रहे हैं। तो आपके जिन भी सदस्यों को, आपके परिचितों को यूपीएसआई की तैयारी करनी है, 2017 के बाद वैकेंसी आ रही है, एक स्वर्णिम अवसर है आप सभी के लिए। तो ये व्हाट्सएप नंबर है, इस व्हाट्सएप नंबर पर एंट्री आरएसआई लिखकर आपको भेजना है। आप हमारे ऑनलाइन बैच से जुड़ सकते हैं और एंट्री आरएसआई लिखकर भेजिए। 7 अगस्त से इस बैच की कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं। 7 अगस्त से इस बैच में कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं। आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। अगर आप लोग इंडिविजुअल मैथ पढ़ना चाहते हैं, इंडिविजुअल रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं या इंडिविजुअल मैथ और रीजनिंग का कॉम्बो लेना चाहते हैं, आपको बता दें इन सभी कोर्सेज की फीस न्यूनतम कर दी गई है, है ना। ये सभी कोर्स न्यूनतम फीस में चल रहे हैं इस समय संस्थान के द्वारा। तो इंडिविजुअल मैथ रीजनिंग या कॉम्बो बैच में एडमिशन लेने के लिए ये संस्थान का व्हाट्सएप नंबर है। इस व्हाट्सएप नंबर पर आप एंट्री एमआर लिखकर भेज दीजिए, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। जो लोग लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, 8000 वैकेंसी लेखपाल की आने वाली है। जो लोग वास्तव में जो है पढ़ना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, सिलेक्ट होना चाहते हैं, वो कमर कस चुके हैं। आप कहीं पीछे ना छूट जाए। तो आपके जो भी परिचित सदस्य लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, ये व्हाट्सएप नंबर है लेखपाल के लिए।
इस व्हाट्सएप नंबर पर आप एंट्री लेखपाल लिखकर भेज दीजिए, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। इसके अतिरिक्त अगर आपको कोई संदेह हो तो आप सुबह 9 बजे से लेकर शाम को 7 बजे तक ये जो नंबर दिए गए हैं इन नंबर्स पर फोन करके भी अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। अगर आपको सुपर टेट बैच में एडमिशन लेना है तो सुपर टेट के बैच में भी आप इन नंबर्स पर फोन करके प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। बहुत अच्छा बैच चल रहा है और ये तीनों बिल्कुल नए बैच हैं, तो आइए जल्दी से जुड़िए और लाभ लीजिए। बाकी लोग फीडबैक दे सकते हैं कि हम लोग कितने मेहनत से आप लोगों को पढ़ाते हैं। आइए अब हम लोग शुरुआत करते हैं अपने आज के सेशन की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे करंट में जो भी प्रगति हुई है कोविड के समय में, वो आपके लिए बहुत जरूरी है। तो मैं आसान तरीके से आपको समझाता हूं कि क्या प्रगति हुई है और किन चीजों को आपको यहाँ पे याद रखना है, और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि वो ऐप और पोर्टल जो सरकारी रूप से आपके लिए जारी किए गए हैं केंद्र सरकार द्वारा और राज्य सरकार द्वारा, वो समान रूप से आपके लिए उपयोगी है। इसके बाद उन पर बात करेंगे और एक नजर जो क्रांतियां आपकी हुई उन क्रांतियों पर डालेंगे और फिर आगे बढ़ चलेंगे। आइए शुरुआत करते हैं हम लोग। सबसे पहले आप लोग यहां पे देखिए कोविड-19 से संबंधित केंद्र राज्य सरकार की योजनाएं, ऐप और पोर्टल, यहां से हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए कोरोना कवच ऐप। सबसे पहले आप देख रहे हैं यहां पे क्या बताइए, कोरोना कवच ऐप। तो कोरोना कवच ऐप किसका है बताइए? यहां पर केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा ये जारी किया गया है। आपको जारीकर्ता संस्था का नाम याद रखना है या जिस प्रदेश द्वारा ये जारी किया गया है उस प्रदेश का नाम याद रखना है, यही आपसे पूछा जाएगा। तो पहला है आपका कोरोना कवच ऐप। याद करते चलिए, ये प्रश्न आपसे दो तरीके से पूछा जाता है। एक तो आपसे प्रश्न मिलान करने के लिए पूछा जाता है कि आपको 4 ऐप दे दिए जाएंगे, 4 पोर्टल दे दिए जाएंगे, 4 ऑपरेशन या अभियान दे दिए जाएंगे और आपसे कहा जाएगा कि इसका आप सही मिलान कर दीजिए। तो एक तरीका तो होता है कि ये ऐप आपसे मिलान करने के लिए पूछा जाता है, या दूसरा सीधे ऑप्शन में आपसे पूछ लिया जाएगा कि जो है किस संस्था द्वारा है या किस प्रदेश द्वारा इसको जारी किया गया है। दूसरा ब्रेक the chain अभियान। अब आप जान रहे हैं कि ब्रेक the chain मतलब किसके लिए ब्रेक the chain? कोविड-19 के लिए, है ना। कोविड-19 के प्रसार को जो हम लोग समझ चुके थे कि यह इसका प्रसार एक मानव से दूसरे मानव में होता है, मानव से मानव में फैल रहा है, तो ब्रेक the chain, इसके प्रसार की चेन को रोकना, ये नाम किसने दिया था बताइए? ब्रेक the chain अभियान चलाया था किसने? केरल सरकार ने। सबसे पहले केरल में ही यहाँ पे केस मिलने प्रारंभ हुए थे, बाद में केरल ने ठीक काम किया, लेकिन इस समय केरल भी विषम परिस्थितियों में है और सारे जो है राज्य इस समय विषम परिस्थितियों में। सबसे ज्यादा खतरा इस समय अगर मंडरा रहा है तो वो बिहार पर मंडरा रहा है। बिहार इस समय वास्तव में विषम परिस्थितियों से जूझ रहा है। तो केरल सरकार का अभियान था क्या बताइए? Break the chain.
फिर आपका है operation shield. Operation shield Delhi सरकार ने चलाया था। देखिए दिल्ली सरकार के दो अभियान थे, इन तीनों अभियानों को मैं एक साथ आपको बताता हूं। ऑपरेशन शील्ड है और ये नाड़ी और 5T है ना। तो नाड़ी जो था वो पुदुचेरी सरकार का था, ऑपरेशन शील्ड और 5T जो अभियान था वो दिल्ली सरकार का था। आपसे इन तीनों के फुल फॉर्म के बारे में पूछा जाएगा कि ये क्या थे। तो शील्ड और 5T Delhi सरकार का था और नाड़ी जो है वो पुदुचेरी सरकार का था। देखने के लिए, कनेक्ट करने के लिए, उनके प्रदेश से जो लोग बाहर हैं या उनके प्रदेश में जो लोग हैं उनके लिए पुदुचेरी सरकार ने जो चलाया था वो कौन सा चलाया था? नाड़ी। इन तीनों का फुल फॉर्म अगर हम लोग यहाँ पर देखना चाहें तो एक बार आप इसको समझ लीजिए। यहां पर देखिए, पहले तो देखिए शील्ड किसका था? शील्ड जो था वो दिल्ली सरकार का कार्यक्रम था। क्लियर है? क्लियर है। शील्ड दिल्ली सरकार का कार्यक्रम था। मैं ऐसे ही बता देता हूं। तो SHIELD ये अरविंद केजरीवाल द्वारा चलाया गया था। तो सील्ड, एस से क्या मतलब है यहाँ पे? सीलिंग, ध्यान दीजिएगा, क्लियर। एस से मतलब है होम क्वारंटीन, है ना। आई से मतलब है आइसोलेट करने से, सबसे पहले सील करना, होम क्वारंटीन करना, आइसोलेशन, आइसोलेट। ई से एसेंशियल सप्लाई, मतलब एसेंशियल जरूरी सर्विसों की जो सप्लाई है वो निर्बाध रूप से चलती रहेगी, उसमें कोई भी बाधा नहीं आएगी। एल से था लोकल सैनिटाइजेशन, मतलब लोकल मोहल्ले स्तर से लेके बिल्कुल बड़े स्तर पर पूरा सैनिटाइज आपको कराया जाएगा, वो एल से था। और डी से था door to door health checkup. कई मायनों में देखा जाए तो दिल्ली सरकार ने, केजरीवाल सरकार ने इस पे अच्छा कार्य किया है ऑपरेशन शील्ड में। तो ये ऑपरेशन शील्ड है जिनके फुल फॉर्म आपको याद रखने हैं, ये हमेशा आपके लिए याद रहेंगे। तो शील्ड दिल्ली सरकार का था, ये एस से सीलिंग, एस से होम क्वारंटीन, आई से आइसोलेशन, ई से एसेंशियल सप्लाई, एल से लोकल सैनिटाइजेशन और डी से door to door health checkup. 5T, पहले 5T आया था, पहले 5T आया था और 5T के बाद जब कंट्रोल ऐसे लगा कि मुश्किल है तो एक नया कार्यक्रम इसके बाद बनाया गया था, वो क्या था बताइए? शील्ड था। 5T में पहले टी का मतलब था टेस्टिंग से, क्लियर। दूसरे टी का मतलब था ट्रेसिंग से, मतलब टेस्टिंग, ट्रेसिंग। तीसरे टी का मतलब था ट्रीटमेंट से, है ना। सारी कोविड से संबंधित चीजें हैं, हम लोग इतना सुन चुके हैं और सोशल मीडिया पर इतना देख चुके हैं कि अब समझने में हम लोगों को दिक्कत नहीं होगी, है ना। तो तीसरे टी का मतलब था ट्रीटमेंट से, चौथे टी का मतलब था टीम वर्क से, और पांचवें टी का जो मतलब था वो क्या था बताइए? ट्रैकिंग से। तो अब यहां से हम लोग देखें testing, tracing, treatment, team work और ट्रैकिंग, ये आपका 5T था। ये दोनों ही अभियान दिल्ली सरकार द्वारा आपके चलाए गए ऑपरेशन। नाड़ी ये पुदुचेरी सरकार द्वारा चलाया गया। इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है, तो इसका फुल फॉर्म क्या है?
National analytical platform for dealing with intelligent tracing, जरूर याद रखिएगा। मैं एक बार फिर पढ़ देता हूं, नोट कर लीजिएगा, national analytical platform for dealing with intelligent tracing, ये आपका इसका अर्थ है। क्लियर है? आइए, तो ये तीन आपको क्लियर हो गए। अब हम लोग फिर से वहीं चलते हैं जहां से हम लोग थे। आइए, तो अब यहां पर देखिए, यहां पर हम लोग पहुंच गए थे ऑपरेशन शील्ड की अगर हम लोग बात करें तो दिल्ली सरकार, मैं आपको समझा चुका हूं। नाड़ी की अगर हम लोग बात करें तो पुदुचेरी सरकार। क्लियर है? चलिए, प्रज्ञाम ऐप, प्रज्ञाम ऐप झारखंड सरकार का ऐप था। प्रज्ञाम जो था वो किसका है बताइए? झारखंड सरकार का ऐप है। क्लियर है? आइए, कोविड केयर ऐप अरुणाचल प्रदेश सरकार का ऐप जो है क्या है? कोविड केयर ऐप है ना। देखिए कोविड से भी क्लियर कर लीजिए, कोविड भी नाम दिया ही गया है, कोविड-19 है ना। को से कोरोना है ना, VI से यहां से लीजिए वायरस और D से लीजिए डिसीज। कोरोना वायरस डिसीज का कंबाइंड जो किया गया वो हुआ कोविड है ना, कोविड-19। WHO ने ये नाम दिया था, WHO ने ये नाम दिया था। तो यहां पर देखिए कोविड केयर ऐप किसका है? अरुणाचल प्रदेश सरकार का है। बिहार कोरोना सहायता ऐप बिहार सरकार का ऐप है। क्लियर। आरोग्य सेतु सभी के लिए कंपलसरी है, यात्रा वगैरह के लिए हम सभी लोग जानते हैं। आरोग्य सेतु हम सबके मोबाइल में भी है। ये किसका था? भारत सरकार का ऐप था, केंद्र सरकार का ऐप था। इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़े यहां से तो चलिए और नीचे आते हैं। चलिए फिर लिखा है समाधान मेगा ऑनलाइन चैलेंज, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का ये समाधान, इस समाधान नाम से ही क्लियर आ रहा है समाधान। अब समाधान एक चुनाव आयोग का ऐप भी है, उसको यहां पर मत कनेक्ट करिएगा, वो अलग है, मैं अभी आपको बताऊंगा। यहां पर समाधान मेगा ऑनलाइन चैलेंज कोविड से जुड़ा था, ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय का था। T5 योजना, मैं पहले ही आपको 5T अभी बता चुका हूं इसके बारे में, दिल्ली सरकार। क्लियर है। Corona civil services association, corona पहल सिविल सर्विसेज एसोसिएशन द्वारा ये पहल चलाई गई थी, हाँ, कोविड में राहत पहुंचाने के लिए। We safe tunnel Telangana सरकार, तेलंगाना राज्य, we safe tunnel. Lifeline उड़ान नागर विमान मंत्रालय है ना। अभी एक वंदे मातरम भी आप चलाया गया था विदेश से लोगों को लाने के लिए, वंदे मातरम अभियान। अभी मैं इन सारे अभियानों को आपको पढ़ाऊंगा एक बार। और जो है वंदे मातरम अभियान अभी आप देख रहे हैं कि जो भारतीय विदेश में फंसे हुए हैं उनको वहां से वंदे मातरम अभियान के द्वारा यहाँ पर एयरलिफ्ट किया जा रहा है, लाया जा रहा है धीरे धीरे क्रम से। आइए, तो ऑपरेशन नमस्ते अभियान, भारतीय सेना, आप नमस्ते से सादर अभिवादन करिए, एक दूसरे से नहीं छूइए, क्योंकि मानव से मानव में फैल रहा है। अगर ये प्रसार रुक गया तो हम कोविड को रोकने में सफल रहेंगे। तो ऑपरेशन नमस्ते अभियान मतलब नमस्ते करिए, क्लियर, हाथ नहीं।
नमस्ते ओवर हैंडशेक अभियान, नमस्ते ओवर हैंडशेक मतलब हैंडशेक पर नमस्ते को वरीयता देना, नमस्ते ओवर हैंडशेक है ना, अभियान कर्नाटक सरकार का अभियान था। और आयुष कवच कोविड ऐप उत्तर प्रदेश सरकार का अभियान था। तो ये कुछ प्रमुख अभियान थे आपके। इसके बाद कुछ और प्रमुख ऐप और पोर्टल्स पर बात करते हैं जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा चलाए गए हैं और आपके लिए जरूरी है। जैसे सबसे पहले आप यहां पर देख पा रहे हैं, पहली हेडिंग है गर्व ऐप। जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युतीकरण चल रहा है, केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकार तक की योजनाएं हैं कि हमें प्रत्येक गांव तक विद्युत को पहुंचाना है, तो क्या वो विद्युत पहुंच रही है? उस विद्युतीकरण के लिए जो कार्य चल रहा है क्या वो पूरी पारदर्शिता से चल रहा है कि नहीं चल रहा है? आपको उसमें कुछ समस्या तो नहीं है? तो सीधे जिनके लिए वो विद्युतीकरण हो रहा है उनसे कनेक्ट करने के लिए केंद्र सरकार का एक ऐप है जिसको क्या कहा गया, गर्व ऐप। विद्युतीकरण को पूरी पारदर्शिता से लागू करने के लिए केंद्र सरकार का जो ऐप है वो क्या है, गर्व ऐप। तो आपको ये याद रखना है कि गर्व ऐप किससे संबंधित है, तो आप कहेंगे ये ऐप विद्युतीकरण से संबंधित है। तो विषय याद रखना है विद्युतीकरण से संबंधित है। दिव्यांग सारथी ऐप, देखिए दिव्यांग शब्द से हम सभी लोग परिचित हैं। दिव्यांग साथियों के लिए बहुत सारी योजनाएं ऐसी आती हैं जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा आती हैं, तो क्या वो योजना उन तक पहुंच पाती है या उन योजनाओं तक पहुंचने के लिए उनको बहुत सफर करना पड़ता है? तो दिव्यांग सारथी जो ऐप है वो एक ऐसा ऐप है जो केंद्र सरकार की और राज्य सरकार की जो योजनाएं दिव्यांग साथियों के लिए आई हैं उन योजनाओं को सीधे इस ऐप के माध्यम से कि इसके क्या लाभ हैं, इसको प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उनकी जानकारी सीधे आपके घर तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए जो ऐप जारी किया गया है वो कौन सा है बताइए, दिव्यांग सारथी ऐप है। और केंद्रीय सामाजिक एवं न्याय एवं सशक्तिकरण मंत्रालय द्वारा दिव्यांगजनों के लिए ऐप जारी किया गया है। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला बात करते हैं ई सनद ऐप। देखिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लगातार विदेश आते जाते रहते हैं। लगातार विदेश जब आप आते जाते रहते हैं तो आपको क्या होता है कि पेपर वेरिफिकेशन अपना कराना होता है। पेपर वेरिफिकेशन के लिए जो आप समय चल रहा है वो समय बहुत सेफ नहीं है। तो सरकार ने आपको व्यवस्था की है कि जो फ्रिक्वेंटली विदेश यात्रा करते हैं, हवाई यात्रा करते हैं, वो ऑनलाइन ही अपने दस्तावेजों का सत्यापन करा सकते हैं, अपने दस्तावेजों को दिखा सकते हैं, वेरीफाई करा सकते हैं और अपनी यात्राओं के विवरण को अपने घर पर ही प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए जो ऐप आया हुआ है वो कौन सा है, ई सनद ऐप है ना। तो ई सनद ऐप भारतीय विदेश मंत्रालय द्वारा विदेश जाने वाले लोगों को डिजिटल दस्तावेज प्रमाणन के लिए आरंभ किया गया है। सरकार इसी ऐप के माध्यम से पासपोर्ट की प्रक्रिया को लगातार सुगम एवं सरल बना रही है। जैसे पहले आपको अगर पासपोर्ट चाहिए होता था तो हमें महीनों, 2 महीनों, 4 महीनों के लिए परेशान होना पड़ता था। अब सरकार लगातार इस प्रक्रिया को सुगम बना रही है कि आप घर बैठे भी अपने पासपोर्ट को बनवा सकते हैं। आइए, ई सनद ऐप है ना, हवाई यात्रा से संबंधित है और प्रमाणन, कागज के प्रमाणन से। प्रिया सॉफ्ट ऐप, सारी चीज ऑनलाइन हो रही है। आज आप कचहरी जाते हैं तो आपको अपनी भूमि के खसरा खतौनी और जो है सजरा वहां से मिल जाते हैं, मिल जाते हैं कि नहीं? आपको कोई भी विवरण चाहिए, आपकी पंचायत में जितना भी काम हो रहा है, आपकी पंचायत में ग्राम पंचायत विकास अधिकारी होता है, उसके साथ एक पंचायत मित्र होता है। जितना भी काम आपकी पंचायत में होता है उसकी फीडिंग करनी होती है। फीडिंग का मतलब आपने जो कार्य किया उसकी डिटेलिंग को आपको दर्ज करना है। तो सीधी सीधी सी बात है कि जो प्रिया सॉफ्ट ऐप है वो क्या ऐप है? केंद्र सरकार द्वारा जितनी भारत में पंचायत है उन पंचायतों के कार्य जो हैं उन सभी कार्यों को ऑनलाइन दर्ज किया जाए, ताकि केंद्र सरकार एक क्लिक से आपकी पंचायत की और पूरे भारत की पंचायतों में जितने कार्य किए हों गए हों उनको क्या कर सके, देख सके, उनको समझ सके। तो इसके लिए जो ऐप है वो क्या है? प्रिया सॉफ्ट ऐप। यह केंद्र सरकार द्वारा पंचायती राज से संबंधित सभी दस्तावेजों को संकलन करने वाला ऐप है। इसे ई पंचायत दस्तावेज ऐप भी कहा जाता है। तो ई पंचायत दस्तावेज जो ऐप है उसी का नाम क्या है बताइए? प्रिया सॉफ्ट ऐप है, प्रिया सॉफ्ट ऐप है। क्लियर है? ध्यान रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है। आइए अगला है आप लोगों के लिए तरंग ऐप। तरंग ऐप क्या है? यह केंद्रीय विद्युत मंत्रालय का पोर्टल है जिसके द्वारा विद्युत वितरण कंपनियों द्वारा, क्लियर, जैसे बहुत सारे आप देखते हैं कि विद्युत वितरण कंपनियां हैं तो वो कैसे संचालित हो रही हैं, उनकी जो योजनाएं संचालित हो रही हैं तो सरकार को उससे कैसे पता चले, है ना। तो उनकी जो परियोजना योजनाएं संचालित हो रही हैं जो विद्युत वितरण से संबंधित है उन सभी की जानकारी उनको इस ऐप के माध्यम पर दर्ज करनी होगी, जिससे सरकार जो है इस प्रक्रिया को और पारदर्शी बना सके। तो तरंग जो ऐप है आपका वो केंद्रीय विद्युत मंत्रालय का पोर्टल है जिसके द्वारा विद्युत वितरण कंपनियों और उनके द्वारा संचालित की रही परियोजनाओं पर नजर रखी जाती है, जिससे कंपनियों एवं सरकार के बीच पारदर्शिता आ सके। आइए आगे बढ़ते हैं। फिर अगला है आपका बताइए दीप ऐप। यह विद्युत मंत्रालय का ई नीलामी पोर्टल है, है ना। दीप ऐप क्या है? विद्युत मंत्रालय का ई नीलामी पोर्टल है। आइए बंधन तोड़ ऐप। देखिए बंधन तोड़ ऐप बिहार सरकार का ऐप है, ध्यान रखिएगा। रूढ़ी युक्तियों में जकड़े समाज को, है ना, जिनका शोषण हो रहा है, समाज में कुछ ऐसे बंधन व्याप्त है, जैसे बाल विवाह हो गया, बाल मजदूरी हो गया, बहुत सारी चीजें होंगी, चाहे वो महिलाओं से संबंधित हो चाहे वो पुरुषों से संबंधित हो। तो बिहार सरकार ने इसमें एक पहल करते हुए कि अगर आप थाने तक नहीं पहुंच पा रहे हैं तो आप ऐप के माध्यम से ही हमें सूचना दे दीजिए कि आप परेशान हैं। बंधन तोड़ ऐप, किसका बंधन तोड़ना है? रूढ़ी युक्तियों का बंधन तोड़ना है। तो बिहार सरकार का ये ऐप है और बिहार सरकार ने <clears throat> Android आधारित मोबाइल एप्लीकेशन जिसका प्रमुख उद्देश्य रूढ़ी युक्तियों से आम जनता को बाहर निकालना, बाल विवाह, दहेज प्रथा एवं लैंगिक असमानता के खिलाफ लोगों को जागरूक करने के लिए। आइए, बिहार सरकार का ऐप है बंधन तोड़ ऐप। इसके बाद अगर हम लोग बात करें, चलिए उमंग ऐप, केंद्र व राज्य सरकार के द्वारा आमजन के लिए प्रदान की जा रही सभी सरकारी सुविधाओं और उनके विवरणों को, बहुत अच्छी बात है। देखिए ये क्या है, दूरसंचार समावेशन, जैसे आप जानते हैं 68% से लगभग जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित है या वहां पर निवास करती है। अब बहुत सारी योजनाएं ऐसी आ रही हैं जो शहरीकृत भारत के लिए भी है और ग्रामीणीकृत भारत के लिए भी है, लेकिन कई योजनाएं ऑफिस में ही दमित होकर रह जाती हैं, वो उन व्यक्तियों तक पहुंच ही नहीं पाती क्योंकि उन व्यक्तियों तक उनकी मतलब पहुंच नहीं है। मोबाइल की पहुंच इस समय सब तक हो गई है। तो समावेशन को मैंने आपको पहले भी समझाया था कि समावेशन का अर्थ क्या होता है। समावेशन अगर किसी चीज के सामने लग जाए तो उसका मतलब होता है अंतिम व्यक्ति तक उसको पहुंचाना, है ना। तो दूरसंचार समावेशन का मतलब है कि दूरसंचार से अंतिम व्यक्ति तक जोड़ना। तो अब यहां पर देखिए, केंद्र और राज्य सरकार द्वारा आम जन के लिए प्रदान की जा रही सभी सरकारी सुविधाओं को और उनके विवरणों को मोबाइल के माध्यम से अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाना, मतलब अंतिम व्यक्ति को सरकारी योजनाओं से जोड़ना। तो ये दूरसंचार समावेशन का एक हिस्सा है। क्या बताइए, उमंग ऐप। दीक्षा ऐप, देखिए दीक्षा ऐप के बारे में अगर बात करें हम लोग तो दीक्षा ऐप जो है ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय का ऐप है शिक्षकों की जीवन शैली को डिजिटल करने के लिए, क्योंकि अब आप देख रहे हैं कोविड के समय में ऑनलाइन पढ़ाई से लेकर हर चीज हो रही है, तो जो शिक्षक आपको पढ़ा रहा है पहले उसको डिजिटल रूप से दक्ष होना चाहिए। तो शिक्षकों की जीवन शैली को डिजिटल रूप से दक्ष करने के लिए जो ऐप चलाया गया है वो ऐप आपका कौन सा है बताइए, दीक्षा ऐप है। तो शिक्षकों की जीवन शैली को और डिजिटल बनाना, इसके लिए जो ऐप है वो कौन सा है, दीक्षा। चलिए हमराज ऐप, चलिए देखिए भारतीय सेना अपने सेवारत जवानों के लिए, पहले तो रेडियो पे एक सूचना आती थी कि आपकी सभी छुट्टियां कैंसिल हो गई हैं सेना के लिए, अपडेट हो गया। सेना का काम हमेशा जल्दी वाला होता है, उनको जल्दी सूचनाएं पहुंचानी है, उनकी पोस्टिंग कहीं हुई है, उनका प्रमोशन हुआ है, उनका ट्रांसफर हुआ है, उनकी छुट्टी रद्द की गई है। तो भारतीय तीनों ही सेनाओं ने अपनी सेना से संबंधित किसी भी सूचना को त्वरित रूप से पहुंचाने के लिए जो ऐप डिजाइन किया है उसको हम लोगों ने क्या कहा बताइए, हमराज ऐप। क्या कहा, हमराज ऐप। प्रत्येक जो सैनिक है उसका हमराज ऐप पर होगा और उसकी हमराज ऐप पर एक आईडी होगी, और भारतीय सेना कोई भी उससे संबंधित विवरण, उसकी बटालियन से संबंधित विवरण या उस सेना के अंग से संबंधित विवरण जब देगी तो वो वहां पे फ्लश हो जाएगा। और प्रत्येक व्यक्ति को वो ऐप चेक करना जरूरी है। जैसे पहले कहा जाता था 80 के दशक में जब आप किसी सैनिक से मिलेंगे, 90 के दशक में, तो वो कहेगा, उसको मस्ट किया जाता था कि दूरदर्शन द्वारा जो समाचार आता है और रेडियो पे जो समाचार प्रसारित होते हैं उनको दोनों ही टाइम सुनना आपके लिए अनिवार्य है छुट्टी के समय, क्योंकि आपकी छुट्टी के कैंसिलेशन की सूचना वहीं पर दी जाती है। और केवल एक लाइन कही जाती थी कि सैनिकों की सभी छुट्टियां रद्द कर दी गई हैं और उन्होंने अपने मुख्यालय लौटने का आदेश दिया गया है। क्लियर? आइए समाधान ऐप, चलिए चुनाव आयोग का ऐप है। अगर आप देख रहे हैं, जैसे आप अक्सर सुनते हैं, है ना, कि आपने जो है पंजा वाला बटन दबाया लेकिन वो फूल पर चला गया, है ना, वोटिंग मशीन में दिक्कत है, जैसे आप अभी सुनते रहते हैं ना कि बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपके यहाँ कोई चुनाव संपादित हो रहा है और उस चुनाव के संपादन के दौरान आपको कोई दिक्कत है, आपको कोई समस्या है, है ना, तो उस समस्या को आप कैसे दूर करेंगे? तो कुछ मत करिए, एक ऐप है चुनाव आयोग का, कौन सा ऐप है बताइए? समाधान ऐप। ये चुनाव आयोग का ऐप है और आपको क्या करना है, अपनी लोकेशन के साथ शेयर कर देना है एक फोटो खींच के या समस्या को लिख के। उस क्षेत्र में चुनाव आयोग के जो भी पर्यवेक्षक होंगे वो जल्द से जल्द आके आपसे क्या करेंगे, बात करेंगे, आपकी लोकेशन पर जाएंगे और देखेंगे कि क्या गड़बड़ी हो रही है। एक उम्मीदवार, एक राजनीतिक पार्टी और एक आम व्यक्ति कोई भी समाधान ऐप से लाभ ले सकता है। तो ये चुनाव आयोग का ऐप है, मोबाइल ऐप है, जहां पर भारत का कोई भी नागरिक, उम्मीदवार, राजनीतिक दल अपने सुझाव एवं शिकायत दर्ज करा सकता है। अगला है हरपथ ऐप। हरियाणा सरकार ने एक कदम आगे बढ़ाया। देखिए, सभी राज्य सरकारें कोशिश कर रही है कि वो अपने आम व्यक्तियों को आपसे जोड़े, आम जन को सरकार से जोड़े और सरकार और आम जन के बीच में जो जनप्रतिनिधियों से मिलने की प्रक्रिया है उसको सुगम बनाया जाए। देखिए, सभी सरकारें अब पोर्टल पर हैं, सभी सरकारें ऑनलाइन है, सबके अपने ऑनलाइन पोर्टल है। रोड जो है अब बहुत जरूरी चीज है, रोड जो सड़क जो होती है बहुत जरूरी चीज है और सड़क में अक्सर दिक्कत होती है। तो क्या हुआ है कि हरियाणा सरकार ने एक व्यवस्था दी है कि आवागमन मार्ग में अगर कोई दिक्कत हो तो आप हरपथ ऐप के द्वारा उसे सूचित कर दीजिए, या आपके यहां अगर आवागमन मार्ग सड़क बनाई जा रही हो तो भी आप हरपथ ऐप के द्वारा उसे सूचित कर दीजिए। यदि उसका गुणवत्तापूर्ण निर्माण नहीं हो रहा है या उसमें कोई धांधली नहीं हो रही है या पारदर्शिता की कोई कमी है, तो हरपथ ऐप हरियाणा सरकार का ऐप है जो रोड के रखरखाव के लिए, सड़क के रखरखाव के लिए जारी किया गया है। क्लियर है? आइए, हरियाणा सरकार का ऐप है। इसका सीधा सीधा उद्देश्य है कि आम जन की भागीदारी उन योजनाओं में देना जो आम जन के लिए बनाई जा रही है। जैसे यहां पे है प्यूपिल फर्स्ट, यह आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा जारी ऐप है। जैसे मैं कह रहा था, आंध्र प्रदेश सरकार ने और अच्छा काम किया, शासन के अंतर्गत हो रहे सभी निर्माण कार्यों के बारे में पूर्ण जानकारी उपलब्ध कराता है आंध्र प्रदेश में। कौन? Pupil first. इसका मतलब है जितना काम सरकार कर रही है, सरकार का कोई भी अंग कर रहा है, उसके बारे में समस्त जानकारी आपको प्रदान कर देगा प्यूपिल फर्स्ट। मतलब प्रत्येक व्यक्ति को पूरी सरकार से सीधे कनेक्ट कर देगा प्यूपिल फर्स्ट ऐप। ये कार्य करना पड़ेगा और लोग कर रहे हैं।
सी बॉक्स ऐप महिला सुरक्षा से संबंधित है, ध्यान दीजिएगा, सी बॉक्स ऐप महिला सुरक्षा से संबंधित है, दिल्ली सरकार का ऐप है, है ना। यदि आप कहीं पर जाते हैं, आपके कार्यस्थल पर आपको किसी भी तरह की समस्या का सामना करना पड़ रहा है, उत्पीड़न का सामना करना पड़ रहा है, तो पूरी गोपनीयता के साथ आप सी बॉक्स एक्स के माध्यम से अपनी शिकायत दर्ज करा दीजिए। संबंधित कार्यस्थल पर पहुंचकर उस व्यक्ति को उठा लिया जाएगा और उसके ऊपर उचित दंडनीय कार्रवाई की जाएगी। तो महिलाओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया था दिल्ली में, क्लियर है, दिल्ली सरकार द्वारा। कार्यकारी महिलाएं अपने कार्यस्थल पर अपने साथ हुए उत्पीड़न की शिकायत पूरी गोपनीयता के साथ दर्ज करा सकती हैं। तो ये महिला सुरक्षा से जुड़ा हुआ आपका ऐप था। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका हिम्मत ऐप। हिम्मत ऐप भी महिला सुरक्षा से संबंधित मोबाइल ऐप है जिसे दिल्ली पुलिस ने प्रारंभ किया है। 2020 से उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा इस ऐप को अपने यहां लागू करेंगे। क्लियर। तो हिम्मत ऐप भी महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित ऐप है। किसका है? दिल्ली सरकार का ऐप है। और आने वाले समय में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान और हरियाणा भी इस ऐप को लागू करेंगे। पेटीएम, हम सभी लोग पेटीएम के बारे में जानते हैं, 2010 में प्रारंभ किया गया है, मोबाइल वॉलेट है, इसके बारे में कोई दिक्कत नहीं। इस समय लगभग 3.25 करोड़ से अधिक उपभोक्ता है। इसके संस्थापक का नाम अक्सर आपसे पूछ लिया जाता है, तो इसके संस्थापक श्री विजय शंकर जी हैं। 2017 में प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ब्स द्वारा सबसे प्रतिभाशाली व्यक्तियों की श्रेणी में इनको रखा गया था और दो ही व्यक्तियों को रखा गया था, एक आम आदमी के लिए क्योंकि ये बहुत बेसिक बैकग्राउंड से उठकर आए हैं, बहुत बड़ी बात है। उन दो व्यक्तियों में एक आपके प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी थे और दूसरे कौन थे बताइए? विजय शंकर जी भी थे। आइए आगे बढ़ते हैं। भीम, Bharat interface for money, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा जाता है, Bharat interface for money भीम, है ना। नोटबंदी के बाद भारत सरकार द्वारा जारी किए गए इस ऐप का प्रमुख उद्देश्य नकदी रहित विनिमय को सरल एवं सुगम बनाते हुए एक डिजिटल अर्थव्यवस्था में परिवर्तित करना है। जब नोटबंदी हुई थी उसके तुरंत बाद भीम आया था, Bharat interface for money, Bharat सरकार का ऐप है। जीएसटी ऐप, देखिए जीएसटी जब से आया है समय समय पर उसमें परिवर्तन हो रहे हैं। उन परिवर्तनों से कैसे जीएसटी को से लाभान्वित होने वाले लोगों को या जो हमारा टैक्स पेयर है उसको समय समय पर कैसे अपडेट किया जाए। बार बार स्लैब बदले जाते हैं, बार बार व्यवस्थाएं बदली जाती है। तो स्लैब और व्यवस्थाएं जब बदली जाती हैं, इनके लिए जो ऐप है वो कौन सा है आपका? जीएसटी ऐप, भारत सरकार का ऐप है। और दिशा निर्देश कानून के संबंध में नवीनतम जानकारी करदाताओं को यहां से प्रदान की जाती है। तो ये कुछ प्रमुख ऐप और पोर्टल थे जो आपके लिए जरूरी हैं, जो आपकी परीक्षाओं में आ सकते हैं।
इसके बाद कुछ उत्तर प्रदेश सरकार की हेल्पलाइंस हैं जो आपसे पूछी ली जाती हैं, जैसे वुमेन पावर हेल्पलाइन है ना, वुमेन पावर लाइन जो हेल्पलाइन है वो क्या है, 1090, याद रखिएगा। क्लियर है। 15 नवंबर 2012 से हाँ टेलीकॉम सेवा को शुरू किया गया। इससे कोई भी महिला तत्काल पुलिस सहायता प्राप्त कर सकती है। ये पूछा भी एक गया है एक बार आपसे 1090। चाइल्ड हेल्पलाइन जो है वो 1098 आपसे मिलान करने के लिए पूछा जाता है। तो 1090 महिला जो है सुरक्षा से संबंधित है। चाइल्ड हेल्पलाइन जो है वो 1098 है। नेशनल एम्बुलेंस सेवा क्या है, 102 है, है ना, नेशनल एम्बुलेंस सेवा 102 है। और यूपी 112 सेवा जो डायल 100 था, आपको मालूम है कि अब वो 112 हो गया है। उत्तर प्रदेश के लोगों को आपातकालीन सेवा प्रदान करने हेतु अमेरिका के डायल 911 सेवा की तर्ज पर, तो अमेरिका से प्रेरित होकर यह सेवा शुरू की गई थी। प्रदेश स्तरीय पुलिस आपातकालीन प्रबंधन प्रणाली यूपी 100 सेवा का लोकार्पण 19 नवंबर 2016 को मुख्यमंत्री ने लखनऊ के गोमती नगर विस्तार में नवनिर्मित यूपी भवन में किया था। 26 अक्टूबर 2019 को योगी आदित्यनाथ जी ने, अखिलेश यादव जी के समय में यह व्यवस्था शुरू हुई थी और योगी आदित्यनाथ जी के समय में इस व्यवस्था को बदल के 100 से क्या कर दिया गया, 112 कर दिया गया, 112। क्लियर है। तो आपातकालीन पुलिस सेवा जो आपकी क्या है, 112। डायल 170 सेवा जो है वो किससे संबंधित है, क्लियर है बताइए। हाँ, तो लोगों को उनके गांव घरों तक चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए जो सेवा है वो क्या है, 170। डायल 170 वो क्या है, जो है स्वास्थ्य चिकित्सा सेवा है आपकी। आइए इसके बाद चलते हैं प्रमुख क्रांतियां। ये एक प्रश्न यहां से हमेशा आपका बन जाता है, तो समझ लीजिए जल्दी से। देखिए, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से संबंधित है, पीली क्रांति तिलहन से संबंधित है, भूरी क्रांति आपकी उर्वरक फर्टिलाइजर उत्पादन से संबंधित है, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। हरित क्रांति का सीधा संबंध किससे है बताइए, अनाज उत्पादन से। हम लोग इसको कई बार पढ़ भी चुके हैं। इसके बाद आगे हम पढ़ते हैं ऑपरेशन फ्लड। तो देखिए, हाँ, श्वेत क्रांति और ऑपरेशन फ्लड दोनों ही दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। ऑपरेशन फ्लड भी दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। सिल्वर क्रांति कपास के उत्पादन से संबंधित है। रजत क्रांति अंडा एवं मुर्गी उत्पादन से संबंधित है। गोल क्रांति आलू उत्पादन से संबंधित है। लाल क्रांति मांस और टमाटर के उत्पादन से संबंधित है, जरूर बेटा याद रखिएगा। सुनहरी क्रांति बागवानी से संबंधित है। गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन से संबंधित है। गोल क्रांति आलू उत्पादन से संबंधित है और ब्लैक क्रांति वैकल्पिक ऊर्जा से संबंधित है। ये ब्लैक क्रांति आपसे पिछली परीक्षाओं में पूछा गया था। तो ये प्रमुख क्रांतियां थी जो आती हैं आपसे पूछी जाती हैं। तो आज हम लोगों ने किस किस पर बात की, आज हम लोगों ने कोविड के ऐप और पोर्टल्स पर बात की जो पिछले समय में आए हैं, भारत और राज्य सरकार के ऐप और पोर्टल्स पर बात की। कुछ चीजें मैंने जो आपको नोट्स पीडीएफ दे रहा हूं उस नोट्स में अलग से लिखी हुई हैं, उनको भी आपको देखना है। जैसे अभी पंचायती राज दिवस के दिन पंचायती राज से संबंधित कुछ योजनाओं का लोकार्पण किया गया, उसको भी लिखा गया है। तो दो तीन डिटेल्स में एडिशनल लिखे गए हैं जिसको आपको देखना है। मैंने आपको बताया यूपीएसआई, लेखपाल, इंडिविजुअल मैथ और रीजनिंग और सुपर टेट चारों ही बैच संचालित हो रहे हैं। यूपीएसआई और इंडिविजुअल मैथ रीजनिंग और लेखपाल बिल्कुल नए बैच हैं, संचालित होने चल रहे हैं, और सुपर टेट थोड़ा सा निकल गया है, लेकिन आप उसमें भी प्रवेश ले सकते हैं। तो किसी भी बैच में अगर आपको प्रवेश लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर चल रहे हैं इन नंबर्स पर फोन करके आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। आज मेरी तरफ से इतना ही, जल्द ही नए एपिसोड के साथ आपसे मुलाकात होगी। खूब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अच्छे से पढ़ते रहिए। अनंत और आकाश भर शुभकामनाएं। Love you all, take care, नमस्कार।